हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आप जैसे कि पीछे देख रहे हैं, D U how I am trust question, सवाल ये आता है, काफ़ी सारे बच्चों ने एग्ज़ाम दिए, फैक्ट है सर, एग्ज़ाम दिए। हम बात करें एग्ज़ाम की तो du आपकी चेकिंग पे हम कुछ नहीं कह रहे हैं, हम कुछ नहीं कह रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी, बस एक छोटा सा हमारा एक सवाल है और रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर हम एग्ज़ाम देने गए तो absent कैसे हो गए? आपने फेल कर दिया एग्ज़ाम में, फेल कर दिया या मैंने नहीं लिखा, मुझे zero marks मिले, एग्री, लेकिन मैं पेपर देने गया और absent कैसे हो गया? सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर पाँच लाख, मैंने ऑफिशियली जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का चैनल है उसके ऊपर जो प्रोफेसर हैं, प्रिंसिपल हैं, उन्होंने खुद बोला हुआ है कि हमारे पास हर साल पाँच लाख स्टूडेंट होते हैं। पाँच लाख स्टूडेंट की उम्मीद आपके ऊपर है। आपके पास पाँच लाख स्टूडेंट नहीं है, पाँच लाख स्टूडेंट के करियर आपके पास है, पाँच लाख स्टूडेंट की उम्मीद आपके पास है, पाँच लाख उन बच्चों की बहुत सारे डिजायर आपके पास हैं। सर जो आपके जो एडमिन डिपार्टमेंट है, जो रिजल्ट को टाइप करते हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने क्या करना है, सिंपल सी बात है, ए बी डाल देना है, खत्म, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता उनको। रिजल्ट अपलोड कर लेना है, बच्चा देखेगा। आपके पास पांच लाख है, पांच लाख में से आपने हजार बच्चों को अगर फेल भी कर दिया, absent भी कर दिया, मार्क्स नहीं दिए, पेपर चेक नहीं किए, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता दिल्ली यूनिवर्सिटी। लेकिन उन बच्चों को देखिए, मैं कोई अपोज नहीं कर रहा, मैं कोई क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, आपसे दिल्ली यूनिवर्सिटी रिक्वेस्ट है, उन स्टूडेंट को सोचिए जिनके पेरेंट्स इतने हालात में होते हैं कि अपने बच्चों को टेंथ नहीं पढ़ाते, बोलते बेटा टेंथ पढ़ ले, टेंथ के बाद तो तू कहीं भी खा और कमा लेगा। मैंने देखे हैं ऐसे बच्चे, ऐसे पेरेंट्स से भी मैंने बात की है कि बोलते हैं बच्चों को बस दसवीं करा दे, अपना खा कमा लेगा, कहीं ये मूर्ख तो नहीं रहेगा, कहीं ऐसा तो नहीं रहेगा, अनपढ़ तो नहीं रहेगा, कहीं पढ़ लेगा, आज आ जाएगा। जब दसवीं पास करता है बच्चा तो एक उम्मीद जागती है, चलो अब दसवीं कर लिया है, हम दो साल पेरेंट्स बोलते हैं और हम मेहनत कर लेते हैं जी जान से, और मेहनत करने के बाद बारहवीं कर लेगा, बारहवीं के बाद फिर देख लेंगे। बच्चे को बारहवीं करवाया जाता है मेहनत करके, ट्वेल्थ करवाया जाता है, ट्वेल्थ के बाद बच्चा जॉब पे लग जाता है, और जॉब पे जाते हैं ना तो पता क्या मिलता है, आप फ्रेशर हो।
क्या आप ग्रेजुएट हो, ये पूछा जाता है। काम नहीं है उनका ग्रेजुएशन का कोई, लेकिन एक हमारा जो सिस्टम बना रखा है, क्या आप ग्रेजुएट हो, आपके पास कितना टैलेंट है मतलब नहीं है जी, चाहे प्राइवेट नौकरी हो चाहे सरकारी नौकरी में हो। कम से कम एक बार ये पूछ ले उन बच्चों से, आपने ग्रेजुएशन क्यों नहीं किया, फॉर्म के अंदर ये लाइन भी डाल दें आप। बस आप ग्रेजुएट हो तो आप आ सकते हैं, नहीं हो तो नहीं, फ्रेशर का एक टैग लग जाता है। ट्वेल्थ पास करने के बाद बच्चा देखता है, अपने पेरेंट्स को भी देखता है, अपने मम्मी पापा को भी देखता है, ये हमारा खर्चा बियर नहीं कर पा रहे, बड़ी मुश्किल से है, तो वो थोड़े थोड़े पैसे को काट के थोड़े थोड़े नौकरी भी करता है और पढ़ता भी है, नौकरी भी करता है और पढ़ता भी है, और पूरे तीन साल इस उम्मीद में रहता है लगा हुआ कि एक दिन ग्रेजुएट होंगे तो आज की डेट में हमारी सैलरी जो दस हज़ार रुपये है, बारहवीं पास वालों को दस से बारह हज़ार से ज़्यादा सैलरी नहीं मिलती। ये मैं रियलिटी बता रहा हूं आपको। मेरी सैलरी दस हज़ार है, उसी ऑर्गेनाइजेशन में उन्होंने बोला कि बेटा ग्रेजुएट कर लो तो आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार हो जाएगी, और पंद्रह हज़ार हो जाएगी तो हम पूरे महीने अच्छे से खा पाएंगे और थोड़े पैसे जोड़ पाएंगे अपने फ्यूचर के लिए। ये उम्मीद है हर एक बच्चों की, लेकिन आपने सिर्फ ए बी लिख के उन बच्चों की उम्मीद का सोचो क्या होगा। मैं उन टेक्निकल टीम, उन एडमिन डिपार्टमेंट, उनसे भी बात करना चाहता हूं, उनको भी मैं, मैं एक बताना चाहता हूं कि आप भी अपना देखिए, आपके फैमिली में भी ऐसा होगा। तो प्लीज़ इन सभी रिजल्ट को रेक्टिफाई करिए। और उन बच्चों को भी बोलना बोलना चाहूँगा, सिंपली आप एक एप्लीकेशन लिखिए, रिक्वेस्ट करिए सर du से कि हमारा नाम ये है, रोल नंबर ये है, रोल नंबर के साथ साथ हमारा सारी चीज़ें नीचे अपने डिटेल डाल दीजिए, हमने एग्ज़ाम दिया था, एग्ज़ाम में हमें absent कर दिया, प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप हमारे रोल नंबर को फिर दोबारा चेक करिए, हम उसमें प्रेजेंट थे, और पेपर को अगर मिसप्लेस हो गया, चाहे जैसे भी हुआ, पेपर को आप उसमें एक्चुअल मार्क्स हमें दे दीजिए ताकि हमारा साल बच पाए। बहुत अच्छा काम कर रही है दिल्ली यूनिवर्सिटी, एमबीए लेके आई, बीबीए लेके आई, बीएमएस लेके आई, लेकिन देखिए मैं तो ये चाहता हूँ कि हर एक बच्चे की ज़िंदगी होती है। अब मैं सिंपल सी बात कहना चाहता हूँ, हमारे देश के अंदर बिजनेसमैन मुकेश अंबानी और एक गरीब के बच्चे को खड़ा कर दिया गया, दोनों को तो भगवान नहीं बनाया है। अगर मुकेश अंबानी को कुछ हो जाए तो पूरे देश में सनसनी होगा, और एक बच्चे के साथ एक दूसरे नॉर्मल गरीब इंसान के साथ हो जाए, कोई जानता भी नहीं, पता भी नहीं चलता। मैं तो सिंपल ऊपर वाले की बात मानता हूँ, ऊपर वाले से मैं बस जानता हूँ, दोनों को भगवान ने बनाया, दोनों बराबर हैं, बस हाँ पैसे के बेसिस पे, कर्म के बेसिस पे ऊपर नीचे हो गए हैं, लेकिन आप उनके साथ अगर वहाँ पे गलती नहीं कर रहे तो यहाँ पे भी प्लीज़ गलती मत करिए। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से एक ही मेरी रिक्वेस्ट है, आप सभी बच्चों से भी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को शेयर करिए और बहुत अच्छे तरीके से देखिए, प्रोटेस्ट वगैरह से कुछ नहीं होता।
आपको हो हल्ला नहीं करना वहाँ पे। आप वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट को सिंपल रिक्वेस्ट करिए, मेल करिए और सिंपली आप एप्लीकेशन डिपॉजिट करिए और उनका वेट करिए, आप एक पर्टिकुलर टाइम मांगिए। शोर शराबा आप करेंगे, कुछ बच्चे बोल रहे हैं चलते हैं भाई सबने बुलाया है du चलते हैं, वहाँ पे भीड़ लगाएंगे, ये लगाएंगे, वो काम ही नहीं कर पाएंगे। देखिए आपका रिजल्ट दोबारा उनको रिवेल्युएट करने में टाइम लगेगा, मैं मानता हूँ, बट आप रिक्वेस्ट करिए प्लीज़ ऐसी गलती ना करें। जो बच्चे absent हैं उनके रिजल्ट को इवेल्युएट करिए, जिन बच्चों को zero marks मिले हैं उनके रिजल्ट को इवेल्युएट करिए। करने के बाद फिर एक बार आप दोबारा से उनका result as soon as possible. देखिए जो बच्चे सिक्स सेमेस्टर के हैं तो बहुत ट्रेवल कर रहे हैं, मैं काफ़ी टाइम से सुन रहा हूँ कि सिक्स सेमेस्टर वाले बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका तो जल्दी से जल्दी देना चाहिए। फिफ्थ सेमेस्टर वाले बच्चों को एक टाइम, फोर्थ सेमेस्टर वाले बच्चों को टाइम लाइन दे दीजिए कि आप अपना आगे स्टडी कंटिन्यू करिए, हम एक महीने में आपको इवेल्युएट करके दे देंगे। एक महीना बहुत होता है सर, इवेल्युएट करके आपका रिजल्ट अपडेट कर देंगे हम, बहुत होता है। इन बच्चों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रिजल्ट लेके इन्हें कहीं जाना नहीं है, ये अपनी फिफ्थ सेमेस्टर की पढ़ाई करते रहेंगे और इनको एक उम्मीद और एक ये तो रहेगा ना कि भैया हमारा रिजल्ट करेक्ट होके आ जाएगा, और ये कुछ भी नहीं करने वाले। जितने भी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में, वो पूरे इंडिया से आते हैं पढ़ने के लिए, उनकी बहुत उम्मीदें हैं। वो वहाँ पे कोई प्रोटेस्ट करने का मैं कोई मोटिव नहीं है, कोई प्रोटेस्ट करना ये सारी चीज़ें से कोई मतलब नहीं, कोई फ़ायदा नहीं होता। ये सिर्फ एक एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा, उसमें आपका रिजल्ट और ख़राब हो जाता है सर। सिंपली आप जाइए 10 से 2 के बीच में एक दिन इंक्वायरी सेंटर पे जाएं, एप्लीकेशन लिखें और वो करें। और दिल्ली यूनिवर्सिटी से मेरी रिक्वेस्ट है सर कि बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं, मैंने भी पढ़ाया है, मैंने भी 2-2 बजे तक बच्चों को पढ़ाया है, उस सिचुएशन में मैंने देखा है बच्चों की उम्मीदें हैं। इनफैक्ट अभी भी काफ़ी सारे बच्चे ऐसे बोलते हैं सर हम फाइनेंशियली वीक हैं, हम 200 रुपये महीना, 200 रुपये पूरे सिलेबस का भी नहीं प्रोवाइड कर पाएंगे। तो बस आप दिल्ली यूनिवर्सिटी आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, सभी बच्चे आप भी दिल्ली यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट करिए कि सर हमारे रिजल्ट को फिर से एक बार प्लीज़ वेरीफाई कर दीजिए और इसके जो चार्जेस लिए जाते हैं प्लीज़ उस चार्जेस को जब हम इवेल्युएशन करवा रहे हैं वो चार्जेस ना लगाए जाएं, क्योंकि हमारी मिस्टेक नहीं है इसके अंदर, आपके टीम के हिसाब उधर से एरर हुआ है, तो इस पर चार्जेस ना लिया जाए। सिंपल एप्लीकेशन कलेक्ट करके और जेन्युइन तरीके से, हम ये नहीं कह रहे बच्चों को आप 10 डेट दे दो, बच्चा फेल है तो उसे फेल करिए और बच्चा पास है तो प्लीज़ उसको पास भी करिए आप। बस मुझे आज यही मैसेज देना था। कनेक्ट रहिएगा चैनल के साथ, आप कमेंट में लिखिएगा कितने बच्चों के क्या-क्या आए, ताकि ये वीडियो को मैक्सिमम शेयर करिए, ताकि आगे जाके पता चल पाए कि हाँ बच्चों ने कितने, मुझे भी बहुत सारे बच्चों के आ रहे हैं, आप दीजिएगा। जय हिंद, thank you, नमस्कार। आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से सभी रिक्वेस्ट।